नमस्कार किसान साथियो मेरा अहूल पाद्याय आप सब के बीच लेकर आएं मटर की खेती कैसे करते हैं आइए हम दिखाते हैं यह देखिए किसान साथियों हमारा मटर का खेत जिसमें अभी छोटे-छोटे निकल रहे हैं जिसमें अक्सर फूल आ चुके हैं यह देखिए पकी प्टूबर को की थी लिए यह हैं करने के बाद इसको पचीछ दिन के अंत्राल पर हमने सिचाई की थी सिचाई करणे के बाद में किसान साथियों हम इसमें एक से डेड़ केजी दो केजी यूरिया और एक केजी नाइट्रोजन वह दोनों मिच्चर करके हमने इसकी छि पाद हमने इसकी सिचाई की थी यह जो फसल है यह नम जलवायों की फसल है जो अक्टूबर सेतंबर अक्टूबर नौंबर महीने में बोई जाती है जो ठंड रहती है ठंड मोसम में इसकी खेती की जाती है और हम बताना चाहेते हैं किसान साथियों पूछते हैं कि मतर के साथ साथ हम इसमें अन्हेखेति कोन सी कर सकते हैं तो हमकिसान सात्में स्किंटीं के लोखी की देखिल लोखी का पौधा की जो साउने हमारा आज की वीस पाइस दिन का हो गया का नुगा घ्र Nice जब इसमें मतर की कटाई हो जाएगी अभी पुप्टे आने के बाद, यहारई ने के बाद इसमें का सबनात मोजने बेटबनाएंगे जिस तरीके से थे परवल का लिए वेटगा रहता है उसी तरीके से हम बेड बनाएंगे लोकी का लोकी का बेड बनाने के बाद उसके बाद हम इसमें बोहेंगे लोबिया किसान साथियों हम यह बताना चाहते हैं अगर आप खेती करना चाहते हैं तो कोई भी समय या कोई भी मौसम ऐसा नहीं होता कि जिसमें आप खेती करना सकें आप अगेती खेती भी कर सकते हैं लोग कहते हैं कि अगेती खेती करने में ज्यादा खर्चा आता है या ज्यादा रि आज तक हमने ना कोई दवा का परियोग किया है ना कुछ देटेदी करने के लिए दवा का परियोगा अधिक इसे अधिक किया आता है। उमकी सांथियों को बताना चाहेंगे Kki मतर की खेती करने के लिए कोई भी समय आपको अनकूल रहता है यह ध्यान दीजिएगा कि वह समय नम जलवाय का समय होना चाहिए और इसके बाद लोग कहते हैं कि एक बीगे में या एक एकड में कितनी बीच किया सकता होती है तो यह हमारा एक बीगे का प्लॉट है हम दिखाना चाहाएंगया किसान साथियों को यह देखिए यह हमारा एक बीगे का प्लॉट है एक बीगे में हमने 4 से 5 के हमने चैनले है िप利 लोगा कई जगह पर लोगों का बीगा होता है बड़ा दो क्येस या भीग यहां कहते है हैं इसमें हमने 4-5 केजी डाला है 5 मंने इसमें सबसे मतल आने के बाद मैं हमने इसमें पाने में भीगों दिया पानी में भीगों एक से दो दिन दो दिन कल्य गंते ने कर देखेंगे चोटे-चोटे कल्य निकले आते हैं। जब आप खेत की तैयारी करवाईए कुछ लोग कहते हैं लाइन से लाइन की दूरी या छिटवा बीद कैसे बहुए तो छिटवा बीद गाओं के बुजुर्ग लोग जानते हैं कि छिटवा बीद कैसे बहुए जाता है मता और लाइन से लाइन की दूरी सबको नहीं मालूम होती है 15 सेंटीमीटर लाइन से लाइन की दूरिं यह होनी चाहिए और पौध्य मतलब च finalement होनी चाहिए जो छीटूवा भीद होती है या लाइन भीद होती है इसमें तो दूराह डे हो यह सब्सक्राइब दुर्णाई के लिए लोग मज्दूर करते हैं अपनी खेती समझ के नहीं करते हैं तो दूसरों की खेती करते हैं तो जो पोधा होता है वो लात पढ़ जाता है बेकार हो जाता है पोधा जिसंसे कर नुकसान प्रकूछ को नुकसान होनल और नुब cama नुकसान होगा तो हमार तो इस लिए उसे ल्लाइम से लाइम की दूरी में 10 हो जाएं unnecesspri नहीं कोई दिक्कत नहीं जादा से जादा करिए और यह पिट रहेगा तो आप उसमें आज आज भी सकते हैं आपका जो पौधाया अधिक ग्रोध भी कर सकता है लोग कहता है कि खाद की आशकता है जादा लगती है तो हम बताने चाहेंगे किसांसातियों कि आप यूरिया ले घ्टिव सक्ति होती है। उल्परा खंती होती है। उल्प लिए पोदुग्स समय ने त से थीक घन्हेत, नाको चटव दिन के दिस चलगते हमाझा। जब आप रोटा बेटर से या कल्टी बेटर से खेत बनवा लीजिए तो उसके बाद जब बना ले तो मटर को लाइन से लाइन की दूरी तथा पौधे से पौधे की दूरी जरूर से जरूर ध्यान दें क्योंकि यह होता है कि कुछ लोग लगाते हैं कि कहते हैं भीया किकरने के बाद आप इसका मुनाफा देखें खेंगे तो हमारे तगरीबन से एक पौधे आले था न कास्तमि और से बीस से पाचीश रुपए आता है उर् dip a से मंटार्यों कं नियोकिर आप एक पाउदसे से नाजियर नहीं शरी एलेक यह जो कि खर्च आपार यौनियों मा मतर होती है मतर की तुड़ाई तगरीबन एक पौधे से आप कर सकते हैं दो कि देखे हम दिखाना चाहते हैं कि साथियों को यह यह हमारा पौधा फूल दे रहा है कहीं कहीं फल भी निकल आया है इसके बीच-बीच में लोकी किये देखिए लोकी भी हमारी चल रही है तो आप लोग ऐसी खेती करिए जिससे आपको घर बैठे मुनाफ़ा मिलता रहे इसमें यह जादे ना इसको जादा सिचाई किया सकता रहती है तकरीबन दो बार सिचाई की जाती है पहली सिचाई 25-30 दिन के अंतरा 20-25 दिन के अंतराल पर की जाती है और दूसरी सिचाई फूल आन सिचाई करने से यह होता है कि फल में जो होता है वो दाने अधिक से अधिक पड़ते हैं अगर खेत में नमीन ही नहीं रहेगी तो फल कहां से पढ़ेंगे दिक्कत यह रहती है इसलिए फूल आने के बाद सिचाई की जाती है उसके बाद इसको सिचाई नहीं की जाती है दो क्या सकता कम हो जाती है जिससे निराई गुड़ाई करके खुर्पी की सहायता से खुर्पे की सहायता से कुदाल की सहायता से आप इसकी निराई गुड़ाई करवा के खर्पत्वा निकाल सकते हैं ऐसी अन्य वीडियो या फसल से जानकारी खेती बाड़ी से जानकारी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें धन्य बाद